हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों को कार्स के बारे में बताता हूँ कौन कौन से कार्स होते हैं, उनमें कौन कौन से पार्ट्स होते हैं, उसके बारे में जानने की कोशिश करते हैं। तो जनरली क्या होता है कि अपने आसपास मोहल्ले में, गांव में जो भी कार्स वगैरह देखे होंगे आपने, ट्रक देखे होंगे, डंपर देखे होंगे, उनकी एक डिज़ाइन होती है ख़ास तौर पे, ठीक है ना। अब उस डिज़ाइन को समझने के लिए उनमें कौन कौन से पार्ट्स होते हैं, तो इसके लिए automobile इंजीनियरिंग होती है, जो जिसे हम लोग जनरली पढ़ते हैं। तो चलिए देखते हैं कौन कौन से पार्ट्स होते हैं इसमें। तो चलिए देखते हैं इन सारे चीज़ों के बारे में, एक एक करके पढ़ते हैं इसे। आज के समय में कार जहां एक और लोगों की ज़रूरत हो गई है, वहीं यह एक स्टेटस सिंबल भी बन गई है। एक कार को बनाने के लिए हज़ारों तरह के components की ज़रूरत होती है, लेकिन एक चीज़ है जो एक कार या किसी भी वाहन को स्वरूप देने के लिए बेहद ज़रूरी होती है। क्या होता है कि अपने घर गांव में जो भी लोगों को देखते हैं तो उनकी स्टेटस भी इसी से पता चलती है। मान लीजिए उसके पास कार है तो ये बोल देते हैं कि जनरली बोल देते हैं अमीर आदमी है, या किसी के पास पैसा भी होता है, अगर वो उसके पास गाड़ी वाहन नहीं है, पैदल चल रहा है, तो उसे यही मानते हैं कि इसके पास पैसा नहीं है, लोग जो बाहर के लोग देखेंगे तो इससे एक स्टेटस भी बनती है। और इसके कई विभिन्न पार्ट्स हैं जो हमारे लिए जानने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। चलिए इसे एक एक करके समझते हैं कौन कौन सी होती है। तो सबसे पहला पार्ट्स है अपना chassis, ठीक है ना। इसके नीचे chassis को बाद में समझेंगे, सबसे पहले जान लेते हैं frame क्या होता है। frame जो हमारा सबसे नीचे का जो हॉरिजॉन्टल पार्ट होता है, ठीक है ना, I section का जनरली बनाया जाता है, उसे क्या बोलते हैं हम, frame बोलते हैं। और frame के ऊपर ही हमारा इंजन, गियर बॉक्स, डैम्पर, ये सारी चीज़ें माउंट होती हैं। इन सभी को मिलाकर क्या बोल देते हैं हम, chassis बोल देते हैं। जनरली इसमें क्या बोला है, chassis frame, chassis एक ही चीज़ बोल दिया है, ठीक है ना, लेकिन होता अलग अलग है। frame नीचे वाला पार्ट होता है जो हॉरिजॉन्टल पार्ट होता है, और उसमें जो भी चीज़ माउंट कर दी जाती है उस पूरा को मिलाकर क्या बोल देते हैं हम, chassis बोल देते हैं। ये मजबूत बनाया जाता है क्योंकि इसमें कई प्रकार के लोड्स पड़ते हैं, जैसे डायनेमिक लोड, स्टैटिक लोड। तो आप देख पा रहे होंगे इसमें ऊपर जो भी आपको frame दिख रहा होगा, इसे frame ही जनरली बोलते हैं, इसमें chassis बोला है, चलिए कोई बात नहीं है। ये इसे क्या बोलते हैं, frame बोलते हैं। इसी के ऊपर हमारे सभी सभी इंजन वगैरह, गियर बॉक्स वगैरह सब कुछ माउंट होता है, जिसे टोटल मिलाकर क्या बोलते हैं हम, chassis बोल देते हैं। इसमें chassis बोला है, चलिए पढ़ते हैं क्या लिखा है इसमें। किसी भी वाहन में chassis विभिन्न सिस्टम जैसे इंजन, गियर बॉक्स आदि के वजन को भी उठाती है। इसके साथ ही वह वाहन के chassis के यात्री को भी वजन को भी उठाती है। खराब सड़कों में जैसे हम चलते हैं तो क्या होता है, कई प्रकार के इम्पैक्ट लोड लगते हैं हमारे, ठीक है ना, डायनेमिक स्टैटिक लोड लगते रहते हैं, तो इन सभी को सहने के लिए chassis ही बनाया जाता है और इसे मजबूत बनाया जाता है, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो फ्रेंड्स, chassis को हम एक तरह से अपने शरीर के कंकाल तंत्र की तरह से मान सकते हैं। जैसे कि अपना शरीर का कंकाल तंत्र होता है, उसमें ऊपर से जो भी बॉडी अपना मढ़ा गया है, ठीक है ना, तो <clears throat> चमड़ी हो गई अपनी, ठीक है, मांस हो गए, ये सारी चीज़ों से मिलकर हमारा शरीर बना है। ऊपर अंदर तो केवल कंकाल तंत्र है ना, उसे ही बोलते हैं chassis गाड़ियों में, ठीक है ना।
अब इस सारी चीज़ों में हम देख सकते हैं chassis का आप फ़ोटो भी देख लीजिए, ऊपर जो आपको ऊपर chassis दिख रहा होगा, इसमें क्या क्या चीज़ माउंट है आप देख लीजिए। ऊपर डैम्पर आपको दिख रहा है, इंजन वाला पार्ट भी दिख रहा है, ट्रांसमिशन सिस्टम दिख रहा है, गियर बॉक्स दिख रहा है, पहिए दिख रहे हैं, सारी चीज़ माउंट है। इसे क्या बोलते हैं, जनरली chassis बोलते हैं। चलिए फ्रेंड्स अब आगे देखते हैं frame कितने प्रकार के होते हैं। हम आपको बताए थे frame, अगर इंजन वगैरह नहीं लगे जनरली उसे frame ही बोलते हैं। चलिए देखते हैं। सबसे पहला होता है अपना लैडर frame. लैडर frame की बात करते हैं, आमतौर पर ट्रक और बस जैसे भारी कमर्शियल वाहनों के लिए इस्तेमाल किया जाता है और इसकी बनावट सीढ़ीनुमा होती है। इसका इस्तेमाल कुछ हल्के कमर्शियल वाहन जैसे पिकअप ट्रक में भी किया जाता है। क्या होता है कि जनरली अपने जो ट्रक होते हैं, बस होते हैं, हल्का बनाने के लिए इसमें क्योंकि ज़्यादा लोड ऊपर लगता नहीं है, तो इसके लिए हम क्या करते हैं, इस frame का यूज करते हैं। ऐसा इसलिए करते हैं क्योंकि लैडर frame जो होता है पाइप्स की बनी होती है, बहुत ही हल्की होती है, लोड ज़्यादा न लगने के कारण इसका यूज करने से हमारी गाड़ी की आमतौर पर एवरेज ज़्यादा हो जाती है हल्का होने के कारण, ठीक है ना। अब अगला frame अपना आता है जो भी <clears throat> ट्यूबलर frame होता है। ये क्या होता है कि ट्यूबलर frame के बारे में आप देखे भी होंगे कई जगह, जो हमारी कॉम्पैक्ट कार्स वगैरह आती है, रेसिंग कार आती है, जो भी कार्स आती है अपनी कॉम्पैक्ट होती है, तो उसमें frame और chassis ये सारी बॉडी को अलग-अलग ना बनाकर हम एक ही बना देते हैं, ठीक है ना। एक ही में देख सकते हैं आप पूरी की पूरी बॉडी एक ही में, इसमें frame और ऊपर की बॉडी सभी एक ही बना दी गई है और इसके ऊपर से केवल सुपर स्ट्रक्चर लगा दिया जाता है सो के लाने। चलिए देखते हैं क्या लिखा है। ट्यूबलर frame की बात करें तो यह chassis में बहुत सारे मजबूत पाइप्स का इस्तेमाल करके बनाया जाता है। कुछ रेसिंग वाहनों में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा जो <clears throat> जो भी कार आती है, आप जो जितनी भी कार कॉम्पैक्ट कार देखें सबसे ज़्यादा ट्यूबलर frame का यूज किया जाता है। और जो अपनी चौथी प्रकार की है मोनोकॉक frame, चलिए इसके बारे में तो देखते हैं मोनोकॉक frame क्या होता है। तो ये क्या होता है, ज़्यादातर हाई परफॉर्मेंस वाली कार जैसे रेसिंग कार होती है जो अच्छे परफॉर्मेंस की ज़्यादा ज़रूरत होती है उनकी, ठीक है ना, तो उनमें किसका यूज किया जाता है, मोनोकॉक frame. ये हल्का हल्का के साथ साथ ये मजबूत भी होती है, इसलिए इसका इस्तेमाल करते हैं। जनरली हम देख लेंगे। अगर आप लोगों को और ज़्यादा जानकारी चाहिए तो आप यूट्यूब में सर्च कर सकते हैं, ठीक है ना। एक एक चीज़ के बारे में जान सकते हैं, कौन सा ट्यूबलर frame होता है, मोनोकॉक frame क्या होता है, जो भी चीज़ आपको बताई वो एक एक करके सर्च करके देख सकते हैं, आपको एनिमेशन भी मिल जाएंगे, ठीक है ना। तो मैं आप लोगों को केवल समझाना चाहता था कौन कौन सी चीज़ें हैं, तो आप लोग शायद समझ चुके होंगे। तब के लिए thank you. और आगे आपको एक एग्जांपल भी देख सकते हैं, ये थार है, महिंद्रा थार।